सपागे चातर सभा के करकरताओं ने जिलाध्यष संतोष मोरिया के नेत्वत में पुलिस भरती की लीख हुए पेपर को दोबारा कराने के मांग को लिगा जिलाध्यकारी के माध्यम से राजपाल के माध्यम से ग्यापन प्रेशित किया जिसके समद्ध में सफ़ा के चातर सभा के जिलादेश संतोश मोरिया ने बताया कि हम लोगों को चातरों के मादिम से पता चला है कि 17 वा 18 को ही पुलिस भरती परिच्छा का पेपर लीख हो गया था जो की वाटस अप वाट टेलीग्राम पर चल रहा था इससे परिच्छा में राज पासवान आफ्ताव एहमद नवाज लारी उद्धेश चोहान सहित अनी लोग मौजूद रहे समद्ध में गौरक पुनी से बात करते हुए सपा के चातर सभा जिलादेश संतोश मोरिया आजम लारी ने कहा उत्तर प्रदेश पुलिस भरती आरो ए आरो जो भरतियां लीख हुई हैं हमारे राश्ट्रिय दस्री अखिलेश यादो प्रदेश दस्री ब्नीत कुस्वाजी के निर्देश पे हम सभी समाजवादी छात सभा से लोग आए हैं धर्ना ग्यापन देने महदय जी से मांग करते हैं कि पुलिस भरती जो लीख हुई है इसको निरस्ट करके दोबारा करवाए जाए हम मांग करते हैं मुकमंत्री जी से कि परिच्छा को टाले निरस्ट करें जाच कराएं दोश्रियों के खिलाफ कारवाई कराएं देखिए जास तो होती रहेगी लेकिन इसको ततकाल जब उसके पर्मार हैं प्रयाब तोर पे कि पेपर आउट हुआ था तो सबसे बड़ा इसको जो है कैंसिल करके फिर से नौजवानों के भविस्तर खेलवार ना करें लेकिन इस तरह से नौजवान बार बार चला जा रहा ह है 2024 में नौजवान इसका बदला लेगा मेरा मुहमद आजमदारी नाम है मैं यूद बिरिगेट का पूर जिलाद देख्चूं गोरगपूर का